तो हेलो मेरा राइडर फैमिली दोस्तों फाइनली hero की splendor plus का 2024 का नया मॉडल फाइनली इंडिया में लॉन्च हो गया है। कंपनी ने बाइक में बहुत सारे नए अपडेट किए हैं, बहुत सारे नए चेंजेस किए हैं। अगर आप भी hero की splendor plus को परचेज करने की प्लानिंग कर रहे थे तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। इस वीडियो को बिना स्किप किए आप पूरा देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि splendor plus में कंपनी ने क्या कुछ नए चेंजेस किए हैं, बाइक का जो प्राइस है वो कितना ज्यादा इंक्रीज किया गया और कंपनी ने क्या कुछ नए फीचर बाइक में प्रोवाइड करवाए हैं। तो सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो without any wasting time let get start the video. दोस्तों अगर हम बाइक के सबसे पहले अपडेट के बारे में बात करें तो वो हुआ है बाइक के फ्रंट सेक्शन में। जो लोग splendor plus के यूजर है उनको पता होगा कि बाइक में पहले हेलोजन हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिलता था, जिसकी जो रोड पर विजिबिलिटी है वो काफी ज्यादा कम थी। तो इसी प्रॉब्लम को देखते हुए hero कंपनी ने फाइनली अपनी splendor plus में एलईडी हेडलाइट का सेटअप प्रोवाइड करवा दिया है। अब बाइक के फ्रंट में आपको बिल्कुल नई एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा। बाइक की जो हेडलाइट का डिजाइन है वो भी काफी ज्यादा शानदार प्रोवाइड करवाया गया है और बाइक की हेडलाइट में अब आपको काफी अच्छी विजिबिलिटी देखने के लिए मिलेगी। अगर हम बाइक के अगले चेंजेस के बारे में बात करें तो वो किया गया बाइक के इंडिकेटर्स में। अब बाइक में आपको बिल्कुल नए डिजाइन के इंडिकेटर देखने के लिए मिलेंगे जो कि काफी ज्यादा शानदार है, जो पहले के मुकाबले बाइक को काफी अच्छा लुक भी प्रोवाइड करवा रहे हैं। इसके अलावा hero कंपनी ने बाइक की जो सीट हाइट है उसको थोड़ा सा और बढ़ा दिया है। जैसा कि आपको पता होगा कि बहुत सारे लोग hero की splendor plus से लॉन्ग राइड करना पसंद करते हैं, तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए hero कंपनी ने अपनी splendor plus की सीट हाइट को और भी ज्यादा इंक्रीज कर दिया है। अब बाइक में आपको पहले के मुकाबले और भी ज्यादा कंफर्टेबल सीट आपको देखने के लिए मिलेगी। बाइक में और भी ज्यादा बढ़िया कुशनिंग आपको देखने के लिए मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बाइक के अगले चेंजेस के बारे में बात करें तो बाइक की माइलेज को भी इंक्रीज कर दिया गया है। पहले बाइक में आपको 70 प्लस के की माइलेज देखने के लिए मिलती थी। अब कंपनी ने बाइक के इंजन को और भी ज्यादा स्मूथ कर दिया है, जिससे आपको बाइक में अब आपको 70 प्लस माइलेज देखने के लिए मिलने वाली है। अगर हम बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो कंपनी ने बाइक के इंजन की पावर को और बाइक के इंजन को और भी ज्यादा स्मूथ कर दिया है। बाइक में आपको 100 सीसी का air cool four stroke three valve engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 7.9 bhp की और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 8.5 न्यूटन मीटर की। इसके अलावा बाइक में अब आपको बहुत ही ज्यादा शानदार नया कलर कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिलने वाला है, जो बाइक के लुक को और भी ज्यादा इनहेंस कर रहा है। अगर हम बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो बाइक का जो प्राइस है वो पहले के मुकाबले आपको छह से सात हजार रुपए ज्यादा देखने के लिए मिलेगा। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि बाइक में कंपनी को और क्या कुछ अपडेट करना चाहिए था, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज की इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए till then bye, take care.